बिहार में राजनितिक परिस्तितियां बदल रही हैं, हमारे साथ मौझूद हैं चिराग पासवान जी, जो पल-पल परिस्तितियां बदल रही हैं बिहार की, इसको किस तरह से देखते हैं, क्या मानते हैं? देखिए वेट और वाच ही कर रहे हैं हम लोग भी एक बार परिस्तितियां स्थिर हो जाएं कई तरीके के क्यास लगाय जा रहे हैं ऐसे में एक बार पूरी तरीके से स्थिति सपष्ट होती है लोग जन्शक्ति पाटी रामलास ना सिर्फ अपनी नजर इस पर रखी हुई है बलकि हम लोग की भी निरंतर बैठको का दौर चाल रहा है पाटी के द्वारा गडबंदन से जुड़े विभिन विशों पर फैसला लेने के लिए मुझे अधिकरित किया गया है आज मैं दिल्ली भी वापस जा रहा हूं आज से वैसे पूर्ण निधारित कई कारेकरम थे क करपूरी धाम जाना था, वहां पे जिस तरीके से करपूरी ठाकर जी को देश का सरवुच सम्मान दिया जा रहा है जो लंबे समय से हम लोग की उमीद थी, हम लोग की मांग थी, देश वासियों की ये मांग थी, मैं चाहता था कि उस धर्थी को जाकर मैं नमन कुनूँ पर उसको भी थोड़े दिनों के लिए पोस्पन किया गया, आयोध्या से आया हूं माता सीता के दर्शन की उमीद रखता था, पर राजनितिक परिस्तितियों को देखते वे इन तमाम कारेक्रमों को फिलहाल के लिए स्थाकित करकर मैं अभी दिल्ली जा रहा हूं, भाजपा के श दोस्त नहीं है, ठीक से नहीं चल रहा है, गड़बंधन और इसी वज़ा से वो वापस आना चाहते हैं फिर से एक बार NDA के साथ, सुना मैंने भी है, और पिछले कई वर्षों में कई बार हम लोग यह सुन चुके हैं, कि वो जिस गड़बंधन में है, वहां पे सहज नही है, बड़ बहराल, इन तमाम परिस्तितियों को एक बार स्पष्ट होने के बाद ही लोचपा अपना भी रुख साफ करेगी, नितिश कुमार अगर NDA में आते हैं तो उनका स्वागत करेंगे, लीकि बहुत हाइपोधेटिकल है, बहुत अगर मगर, अगर मगर के प्रशनों मदे नज़र रखते हुए लिया है, पार्टी उस वक्ट भी अपना स्टैंड लिया करेगी, हमारे नेता ने इस बात को हम तमाम कारे करताओं को सिखाया था कि सबसे उपर राष्ट हित, फिर पार्टी का हित और अगर उसके बाद कुछ बचे तो विक्तिगत हित की चिंता आपको करनी चाहिए, जो भी निर्ने लिये जाएंगे वो प्रदेश के हित को मदे नज़र रखते हुए, लोग जिन शक्ति पार्टी रामविलास के हितों को मदे नज़र रखते हुए लिये जाएंगे, क्या जो संकेत मिल रहे हैं, बदलाव के संकेत जरूर आज की तारी यह स्टानर केगी. यह स्टानर केगी.